आज 23 मार्च है और पूरे देश में आज शहीदी दिवस मना कर अमर शहीद भगत सिंग, राजगुरू और सुखदेव को याद किया और शद्धाचली दी जा रही है चंडिगर परिशासन नी भी इसी कड़ी में नोटिफिकेशन जारी करते इस मार्च को पब्लिक होली डे मनाने का अलान किया था लेकिन आज परिशासन और निगम ने शहर में कहीं भी आधिकारिक रूप से शहीदों को शर्धाचली देने का कारिकर्म नहीं रखा हुआ था शहर के टेरिस गार्डन में एक सत्रे फुट पूचा शहीद स्टम भी स्थापित गया गया है जहां युद्ध में शहीद हुए चंडिगर के 33 सैनिकों के नाम सुनेरी अक्षरों में लिखे गए हैं इस स्टम पर शहीद भगत सिंग राजपिरू सुकदेव की शहीदी दिवस पर शर्धाचली अर्पित की जाती रही है साल 2016 और 2017 में नगर निगम की और से यहां पर शहीदों को शर्धाचली देने के सामारों भी आयूजित किये गए थे लेकिन आज शहीद समारक की हालत डाईने बनी हुई है शहीदी दिवस के मौके पर जहां देशनास उन्मल शहीदों को नमन किया तो वहीं इस स्टम परस तो सावसफाई तक नहीं हुई तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहां पर मिट्टी ही मिट्टी पड़ी हुई है पूरा कच्रा पैला हुआ है स्थानिये लोग भी शहीदों के इस तरह से हो रहे अपमान से काफी खफा हैं उडसे प्रिशासिंका शहीदों के परती घ Mighty गयर जिब्मेदाराना रविया बता रही है जिस तरह सहीदों के नाम पर राजनीति के वोट लिए जाते हैं तो कम से कम आज के दिन तो ऐसी जो सहीदों के समार्क बने हैं उनको युवाओं को या फिर जो पार्क का निरक्शन करते हैं। उनको यहाँ पर सफाई करने चाहिए। हर जगह मैं तो कहते हूँ जहाँ भी सहीदों का समार्क बने हुए है, वहाँ पे सफाई अभयान चलाना चाहिए। अच्छे नहीं देखिए जी जैसे कि आप देख रहे हो यहां पर पत्थर मतलम मिट्टी इतनी हो रखी है बीट करी हुए चिड्याओं ने ठीक है कम से माज के दिन तो इनको साफ सफाई रखनी चाहिए तो यह जवान को क्या संदेशा देना चाहते हैं विखो जी आज जापा खुली विजा देविच साल आए रहे हैं तो सिर्फ देश पर तगड़े होना दिया कीतिया हैं कुरबानिया सदका अच्छे जिस तरह के आपनू पता लगा के पंजाब सरकार ने चंडीगर प्रशाशन ने एस बलेदान दिवस्त ने पहली बार प्रशाशन चंडीगर या ओधी मैंनू पील या मैं पील करदानानू पेस दिवस्ते वेची गड़ा एजड़ा समार क्या इनू साफसुत्रा ज़रूर कीता जावे क्योंकि इस तरह चंगा इड़ा नहीं लगदा क्योंकि ए साड़ी नैतिक फर्ज बंदा साड़ी ये ड्य प्रगाय को छोड़कर अधिकतर शहीडी स्थलू का कुछ वक्त के बाद ऐसा ही हाल नजर आता है जो की शर्मनाक है पंजाब के से टीवी के लिए चंडीगर से भगवत सिंग की रिपॉर्ट